जिन्दिगी बदलनी है तो मेहनत करने के साथ साथ इस्वर के प्रति आस्था रखना भी बहुत जरूरी है नमस्कार भाग्य चक्र में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ प्रवीन मिस्र और हमारे साथ है पंडित शैलेंद्र पांडे जी पंडिजी आपका भाग्य चक्र में बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार आज हम पंडिजी से जानेंगे भगवान शूरे ये जो राशी परिवर्तन करने जा रहे हैं भगवान शूरे मीन राशी से निकल कर मेश राशी में जा रहे हैं स्यूर्य औराफ कोरा नुख relationships क्यों हो पर यह सूर्य देव का हर राशीर परिवरथन अपने आह Gef्यानी होता है और आगा इने मोहिने में अफ्रस दुनियों में ब्चान जीना में होगा और आपके जीवन पर कैसा प्रभाब पढ़ेगा सूर्य देव का राशी परिवर्तन महत्वपून क्यों होता है देखिए सूर्य समस्त जगत की आत्मा और स्वास्थ का कारण है इस जीवन में जो आपकी आत्मा है जो आपका स्वास्थ है वो सूर्य से संबंद रखता है सूर्य का राशी परिवर्तन हर राशी पर अपना प्रभाव जरूर डालता है और इस बार सूर्य तेरह अपरेल को यानि आज मेश राशी में जा रहे है सूर्य मेश राशी में सबसे ज्यादा मजबूत माने जाते हैं तो सूर्य यहाँ पर अपनी सबसे मजबूत इस्थिती में रहेंगे वहाँ पर ब्रिहस्पती पहले से विद्यमान है इसलिए इस अस्थान पर सूर्य ब्रिहस्पती के साथ रहेंगे कुम्ब राशी में शनी विद्यमान है शनी की सीधी द्रिष्टी सूर्य के ऊपर पड़ेगी और सूर्य इस स्थान पर लगभग 14 मई तक रहेंगे अब चुकि सूर्य का राशी परिवर्तन मेश में होने जा रहा है इसलिए इस राशी परिवर्तन के साथ अब तमाम शुब कारिय किये जा सकेंगे आपको याद होगा कि जितने दिन सूर्य मीन राशी में थे उतने दिन मीन खर्मास था और उतने दिन शुब और मंगल कारिय मना थे अब शुब और मंगल कारिय होंगे और सूर्य ब्रिहस्पती मंगल और शनी इनका जो आपस में संबंध बनेगा ये संबंध देश दुनिया पर और अलग-अलग राशियों पर प्रभाव डालेगा